मार्च 2021 में महाराष्ट्र में हुए ट्रांस्फर घोटाले का परदाफाश मेंने किया था छे महने से जो रिपोर्ट सरकार के पास पड़ी थी लेकिन सरकार ने उस पर कारवाई नहीं की थी जिस रिपोर्ट में किसने कितने पैसे दिये किसने किसके साहता से अपना ट्रांस्फर करवाया किसने कौन सा डिस्ट्रिक्ट मिलवाया यह सारी चीज़े थी उस report को मेंने प्राप्ट किया या मेरे पास वो आया और मैंने उसकी press conference लेकर ये जानकरी दी कि ऐसा report मेरे पास है जो report मैं देश के home secretary साब को swap ने जा रहा हूं शाम को जाकर मैंने उस report को home secretary साब को swap दिया उसके बाद इस रिपोर्ट पर जब कारवाई नहीं हो रही थी तो माननिया नियाले ने कौट ने यह सारे मामले की तफ्तीश को सीबियाए को सौपी और अब सीबियाए उसके उपर जाच कर रही है उस मामले में भी पूरू गुरू मंत्री आरोपी है वे अभी जेल में है और जब यह सारा अपना घोटाला बहार आया तो इस सरकार ने चुकि मामला तो सीबियाए के पास था तो इस सरकार ने विंडिक्टिव एटिटूड से एक गुना यहाँ पर दाखिल किया कि यह सारी चीज़े बाहर कैसे आई इससे ऑफिशियल सिक्रेट एक्ट का उलंगन होता है और उसके बाद चुकि यह सारी बाते मैंने एचेस को सौपी थी होम सेक्रेटिस आपको सौपी थी उन्होंने मुझे दो बार क्वेस्चन आयर भेजा मैंने एक बार उनको जवाब भी दिया कि उचित समय पर मैं इसका जवाब दूँगा लेकिन कल मुझे पुलीस के और से CRPC 160 का नोटिस मिला है जिसमें उन्होंने इसी मामले के सिलसिले में मुझे BKC साइबर पुली स्टेशन में बुलाया है वैसे तो विपक्ष के नेता के रूप में मेरे पास इंफर्मेशन कहां से आई है इसको न बताना है मेरा प्रिविलेज है लेकिन बावजूर उसके मैं चुकी होम मिनिस्टर रहा हूं मैं अपनी जिम्मेदारी को समझता हूं और कोई भी ऑफेंस गलत तरीके से भी अगर रेजिस्टर किया हो और उसमें अगर पुलीस कुछ पुछता चुकुछ साहता चाहती हो तो मैं उसको रिस्पॉंड करूंगा इसलिए कल ग्यारा बजे बीकेसी साइबर पुलीस टेशन में इस मामले के बारे में मैं जाने वाला हूं उनके सवालों का मैं जवाब दूगा लेकिन मुझे इस बात का आश्चरिय है कि जो घुटाले बाजे और जिनकी कि CBI इंक्वाइरी कर रही है उनको अगर सही समय पर सरकार पकड़ती और छे मेना इसको दबा कर नहीं रखती तो शायद मुझे बाहर लाने के आवशक्ता ही नहीं पड़ती उनको सरकार बचाना चाहती है और जिसने घुपला घुटाला बाहर निकाला उसको पुलीस हूंगा क्योंकि मुझे पता है CBI में तो दूद का दूद और पानी का पानी होता जा रहा है और जल्दी ही पूरे मामले में मेरा विश्वास है कि CBI अपनी रिपोर्ट को सोपेगा या उसकी जो उनकी कार्य पद्ध्यति होगी उस कार्य पद्ध्यति को पूरा करेगा